एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। आज हम अपने बात करेंगे जो ECS T10 HUNGARY का आज के दिन का तीसरा मुकाबला होगा, जो खेला जाएगा रॉयल टाइगर्स और कोबरा क्रिकेट क्लब के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको डेप्थ एनालिसिस दूंगा। पहला मैच सभी भाइयों ने बहुत अच्छे मार्जिन से जीता। मैंने स्क्रीनशॉट भी यहाँ पर टेलीग्राम चैनल पर डाले, वहाँ पर जाकर आप चेक कर सकते हो। इस मैच की भी जो भी फाइनल टीम होगी ना, वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेगी। और ये वाला जो टेलीग्राम चैनल मैं आपको बता दूं कि इस बार में जो आज से आपको टीमें मिलेगी ना, वो कहां पर मिलने वाली वो देख लो एक बार आप। तो आज से जो टीमें हैं वो आपको मिलेगी हमारे backup Telegram channel dream is money 2.0 में, जहां पर अभी 6000 से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। मेन चैनल पर कुछ इशू चल रहा है, इस वजह से मैं जो भाई मेन चैनल पर जुड़े हुए हैं और वो वीडियो देख रहे हैं तो वो भी यहाँ पर जुड़ जाना। टेलीग्राम चैनल पर जुड़ने का तरीका बहुत ही सिंपल है। एक तो देखो टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में आप चले जाना, तो वहाँ पर जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा ऊपर ही ऊपर, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। तो आपको सबसे पहले ये वाला टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट सारी की सारी यहीं पर आने वाली है, जैसे कि official batting order, final team, new players के स्टैट सब आपको यहीं पर मिलेंगे। अभी यहाँ पर देख लेते हैं प्लेयर स्टैट। तो मुकाबला सेम ग्राउंड पर ही होने वाला है और चार बजकर पैंतालीस मिनट पर मैच होगा। अच्छा मैच हुआ था, पहला जो मैच हुआ था कि बैटिंग के लिए भी अच्छा था और बॉलिंग के लिए भी अच्छा था। चेस करने वाली टीम ने वो मैच जीता था। रॉयल टाइगर्स की टीम वो मैच हारी थी, लेकिन इस मैच में हारेगी ऐसा सोचना मत, क्योंकि भाई सामने वहाँ पर अपोनेंट अच्छी थी, यहाँ पर अपोनेंट उतनी अच्छी नहीं है। जिसन खान और खैबर दिलदार ओपन करेंगे। जिसन खान ने तेरह रन की एक विकेट मिला था और और भी ज़्यादा मिल सकते थे, कैचेज छूटे थे इनकी बॉल पे। 2023 में छः मैच में एक सौ चौवन, छः विकेट है, नौ ओवर डाल के कैप्टनसी के सबसे अच्छे चॉइस हैं। खैबर दिलदार पहले मैच में मिस आउट कर गए, लेकिन हिटर प्लेयर है तो मैं मिस नहीं कर सकता, टीम में रखना चाहूँगा। स्टेन आहूजा एज एक्सपेक्टेड अच्छी पारी खेली थी, तैंतालीस रन की। अभितेज प्रसाद, लोग इस मैच में वाइस कैप्टन करने वाले हैं अभिषेक खेत्रपाल को, लेकिन मैं बोलूँगा अभितेज प्रसाद बहुत अच्छी बैटिंग करता है और दो ओवर डालेगा पावर प्ले में, और सामने वाली टीम का टॉप ऑर्डर उतना स्ट्रॉन्ग है नहीं, तो अभितेज प्रसाद यहाँ पर ट्रंप बन सकते हैं वीसी के लिए। सात रन जीरो विकेट थे 2023 में, दस मैच में सत्तर छः विकेट है, उन्नीस ओवर डाल के। दर्शन ने नौ रन किए थे, बहुत स्लो बैटिंग की थी, इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। अभिषेक खेत्रपाल टीम में बिल्कुल होना चाहिए, आठ रन दो विकेट थे, डेथ में भी आता है बॉलिंग कराने। वकर महमूद को पहले मैच में बॉलिंग नहीं मिली थी, बारह मैच में दस विकेट है, पंद्रह ओवर डाल के। अब्दुल मनन को भी पहले मैच में बॉलिंग नहीं मिली थी, 2023 में चार मैच में तीन विकेट है। मोहम्मद सकलैन को एक ओवर मिला जिसमें ज़्यादा रन चले गए, इसलिए दूसरा ओवर इनको नहीं मिला था, लेकिन बॉलिंग करवा सकते हैं, ध्यान रखना। सदा सैयद उतना खास रिकॉर्ड नहीं। साई गौतम ने एक ओवर डाला, उसमें बीस रन दिए थे, तो मुझे लग नहीं रहा कि इस मैच में बॉलिंग मिलनी चाहिए इनको। अभी के लिए मैं यहाँ से रखूँगा जिसन खान, खैबर दिलदार, स्टेन आहूजा, अभितेज प्रसार, अभिषेक खेत्रपाल और मोहम्मद सकलैन को मैं ले रहा हूँ। एक परसेंट से भी सिलेक्शन रेट कम है, लेकिन मैं अभी के लिए टीम में ले रहा हूँ। बाकी बेंच पर जो भी प्लेयर्स इनमें से कोई भी खेलता है तो उसके स्टैट्स आपको मिल जाएंगे। स्टार्टिंग के ओवर डालेंगे अभितेज प्रसाद, मोहम्मद सकलैन, डेथ में आएंगे शाही गौतम, जेड खान, अभिषेक खेत्रपाल। अब देखो कोबरा की जो टीम है इनका पहला मुकाबला होगा, तो इनके स्टेट समझना आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है। एडविन जॉय और मोहम्मद सोबान यहाँ से ओपन करने चाहिए, बाकी जो बैटिंग ऑर्डर आएगा उससे अपन को पता चली जाएगा कौन ओपन कर रहा है। एडविन जॉय के नाम टी ट्वेंटी में तीन मैच में बयालीस रन पाँच विकेट है छः ओवर डाल के, अभी जो टी ट्वेंटी सीरीज चल रही है उसमें। तो हाल फिलहाल में बंदा क्या कर रहा है, बैटिंग तो कर ही रहा है लेकिन थोड़ी बहुत बॉलिंग भी करवा रहा है, और क्योंकि लेफ्ट आर्म स्पिनर है तो आप टीम में रख सकते हो। मोहम्मद सोबान है, टी टेन में बिल्कुल अच्छा रिकॉर्ड नहीं, नौ मैच इकतालीस दस का एवरेज एक विकेट है तीन ओवर डाल के। हालांकि ओवरऑल क्लब लेवल में रिकॉर्ड अच्छा है, सोलह मैच पाँच सौ पच्चीस इकतालीस का एवरेज पाँच विकेट है, लेकिन थोड़ा सा रिस्की रहेगा। मोहम्मद बुरहान अच्छा है क्योंकि ये बॉलिंग भी करता है। टी टेन में सात मैच में उन्नीस पाँच विकेट है, जबकि डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में सत्रह मैच में एक सौ सैंतीस सात विकेट है। अमित नैन टी टेन में दो मैच में दो रन, टी ट्वेंटी में दो मैच में छः रन, दोनों जगह पे बिल्कुल अच्छा रिकॉर्ड नहीं। शेख रसीक इनका मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट प्लेयर है जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों से अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन आपको दे सकता है। टी टेन में अठारह मैच में पाँच सौ पैंतालीस उन्नीस विकेट है सत्ताईस ओवर डाल के, और दो हज़ार बाईस टी टेन में नौ मैच में दो सौ नौ नौ विकेट है दस ओवर डाल के। रवि यादव है, नौ मैच में इकतालीस एक विकेट है तीन ओवर डाल के, बॉलिंग थोड़ी कम करवाता है। सैकिरुल्ला दो मैच में चौबीस रन है टी ट्वेंटी में। Usman Mohammad right arm fast bowler है, इसके नाम ग्यारह टी टेन में बासठ रन दो विकेट है तीन ओवर डाल के। अब देखो इसके नाम ना टी टेन में सिर्फ तीन ओवर डाले इसने ग्यारह मैच में, हालांकि क्लब लेवल पर अठारह मैच में एक सौ अस्सी दस विकेट है, लेकिन जो टी टेन है वहाँ पर कम किया है काम। संजय कुमार है, चौबीस मैच में दो सौ नौ दस विकेट है पच्चीस ओवर डाल के, दो हज़ार बाईस में नौ मैच में एक सौ दो तीन विकेट है सात ओवर डाल के। हर मैच में बॉलिंग करवाना इनका कंफर्म नहीं है। इमरान सिद्दीकी तीन मैच में सोलह रन, ऋतुराज सावंत तेरह मैच में नौ विकेट है, खेलेगा तो पावर प्ले में बॉलिंग करवाना चाहिए मेरे हिसाब से। अभी के लिए देखो मैं यहाँ से बॉलिंग रखूंगा टीम में एडविन जॉय, मोहम्मद सोबान को नहीं रखूंगा मैं, मोहम्मद बुरहान को रखूंगा। मोहम्मद सोबान को भी आप रख सकते हो अगर टीम पहले बैटिंग करती है क्योंकि ओपनिंग में आएगा। शेख रशीद को रखूंगा, इसके अलावा नीचे से संजय कुमार या फिर ऋतुराज सावंत में से कोई एक। बेंच पर जो प्लेयर है उनके स्टेट देख लो, हर्षित शर्मा एक टी ट्वेंटी में सोलह रन, अनुज कुमार तेरह टी टेन में एक सौ इकसठ रन जीरो विकेट है और दो हज़ार इक्कीस में सात मैच में एक सौ इकतालीस है। ओपन आ सकता है, ध्यान रखना है बात। अदीबुद्दीन एक मैच में दो विकेट थे दो ओवर डाल के टी टेन में। अमल जैकोब टी टेन के दो मैच में एक विकेट है जबकि ओवरऑल उन्नीस मैच में अठारह है, अच्छा स्पिनर है ये भी। अरुण वेंकटराजन सात मैच में चार विकेट है, ओवरऑल छत्तीस मैच में अड़तीस विकेट है। आशुतोष माथुर अगर खेलता है तो पावर प्ले में बॉलिंग करवा सकता है, सत्रह मैच में ग्यारह विकेट है अट्ठाईस ओवर डाल के टी टेन में और दो हज़ार बाईस में आठ मैच में नौ विकेट्स हैं। भवानी अडापका स्पिनर है, इक्कीस मैच में अठारह विकेट है, दो हज़ार बाईस में आठ मैच में आठ विकेट है, ये भी विकेट टेकर बॉलर है। हफीजुल्लाह छः मैच में पाँच विकेट है ग्यारह ओवर डाल के, ओवरऑल इक्कीस मैच में दो सौ अंठानवे बाईस विकेट है। सत्यदीप अश्वत्थ नारायण ये भी कभी कभी ओपन कर लेता है, लेकिन देखना होगा टीम इसको कहाँ पे खिलाती है, खिलाती भी या नहीं खिलाते। पैंतीस मैच में तीन सौ छियानवे तीन विकेट है, दो हज़ार बाईस में ग्यारह मैच में एक सौ चौंसठ रन। विष्णु वासुदेव चौबीस मैच में एक सौ सत्ताईस सात विकेट है, दो हज़ार बाईस में नौ मैच में बावन छः विकेट है।
सरियार भट्ट तीन टी ट्वेंटी के मैच में छः विकेट है। बाकी के दो प्लेयर के रिकॉर्ड मले नहीं। स्टार्टिंग की ओर डालेंगे सावंत और संजय कुमार, डेथ में आएंगे एस रसिक और यू मोहम्मद। एनालिसिस वाला पार्ट मैंने आपको समझा दिया। देखो भाइयों, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है वीडियो में, लेकिन अभी जो आपका सपोर्ट आ रहा है ना बहुत ही ज़्यादा डाउन आ रहा है। तो मैं सभी भाइयों से एक चीज़ जरूर चाहूँगा कि बैकअप वाला जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर आपको ज्वाइन होना है। मैं एक बार आपको फिर से दिखा देता हूँ। ये बैकअप टेलीग्राम चैनल है और फाइनल टीम आपको इस मैच की यहीं पर मिलने वाली है। फाइनल टीम ही नहीं, यहाँ पर जो भी अपडेट्स आएंगे लास्ट मोमेंट, जैसे कि ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट होगा कोबरा की टीम का, वो भी आपको यहाँ पर मिलेगा। उसके अलावा कोई न्यू प्लेयर ऐड हो जाता है, जैसे कि पहले मैच में हुए थे बसी, तो जो जो भी मैच स्टार्ट हुआ उसमें तो उनके भी स्टेट्स मैंने निकाले थे, तो वो सब मैं यहीं पर शेयर करूंगा। ज्वाइन होने का तरीका मैं आपको दिखा भी देता हूँ कैसे ज्वाइन करना है। देखो दो सबसे सही तरीके हैं इसके, एक तो टाइटल में जाना वीडियो के, मोर पर क्लिक करना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाओगे, वहां पर टेलीग्राम चैनल का लिंक है, या फिर कमेंट सेक्शन में कमेंट्स पर जैसे ही टैप करोगे तो जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा उसमें भी टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मिल जाएगा। देख लेते हैं डेमो टीम। डेमो टीम में भाइयों विकेट कीपिंग सेक्शन से अभी के लिए मैंने स्टेन आहूजा को रखा है, बैटिंग सेक्शन से खैबर दिलदार एम सोबान को रखा है, ऑलराउंडर सेक्शन से Jason Khan, Khetarpal Prasar, S Arshik, M Burhan, S Kumar को रखा है, एल ए जॉय ई जॉय को रखा है और बॉलिंग सेक्शन से एम सकनेल को रखा है। Captain Z Khan, vice captain A Prasar है। लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम डिपेंड करेगी टॉस पे, जो कि टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। Thank you.